दिलों के हकदार वो नहीं हैं जिनके ख्वाब बड़े हैं, बल्कि वे हैं जो जिद पे अड़े हैं। अगर आपने दसवीं परीक्षा पास कर ली है तो हो जाइए तैयार। SSC MTS के जरिए दे रहा है आपको सरकारी नौकरी पाने का सुनहरा मौका। SSC MTS की बेहतर तैयारी कराने के लिए हम लेकर आए हैं श्योर सिलेक्शन बैच, जो आपके सिलेक्शन को 100% सुनिश्चित करेगा। इस बैच में आपको अनुभवी शिक्षकों के माध्यम से क्लासेस कराई जाएंगी और किसी भी सब्जेक्ट में आपको कोई भी डाउट है तो उस टीचर के माध्यम से ही उस डाउट को क्लियर किया जाएगा। तो देरी किस बात की, आज ही डाउनलोड करें SSC MAKER का ऐप और ज्वाइन करें श्योर सिलेक्शन बैच।
आ जाऊं सर। नमस्कार साथियों, मैं निखिल शर्मा आप सबका आपके अपने परिवार SSC MAKER में हार्दिक स्वागत करता हूं। चलें जी, जल्दी जल्दी आ जाइए, सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दें जिससे इस सेशन का लाभ अन्य विद्यार्थियों को हो सके। और साथ ही साथ मेरी और हमारे पूरे परिवार SSC MAKER की तरफ से आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। चलें जी, आज हमारा सेशन नंबर क्या है? सेशन नंबर आज हमारा है आठ रीजनिंग का। चलें कुछ नाम ले लेता हूं, Piku Sharma, Pankaj, Nidhi, Jansi, Khushi, Sheetal, Pooja, good evening everyone, Ram Ram ji. Session number है आज हमारा आठ। इससे पहले के हम जो है एमटीएस और ये जो सेशन चल रहा है इसके सात सेशन कर चुके हैं। सारे के सारे सेशन अपने आप में बहुत यूनिक हैं, तो जिन बच्चों ने पहले के सेशन नहीं देखे वो पहले के सेशन जरूर देख ले। चलें जी, इसी के साथ सेशन की शुरुआत करते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। चलें चलें जी, कुछ ये याद भी आपको ये चीज भी याद रखनी है, सीआरपीएफ, एचसीएम और एएसआई के लिए अबे बैच, सीजीएल मेंस के लिए आरंभ बैच, साथ ही साथ आपका एमटीएस और सीएचएसएल के लिए श्योर सिलेक्शन बैच लॉन्च किए जा चुके हैं। करना क्या है, SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें और वहां से ये वाले बैच परचेस कर लें। चलें जी, सेशन का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। Priyanka, happy Republic Day sir. बिल्कुल हैप्पी रिपब्लिक डे सबको। सर मिठाई कहाँ है? अनिल कुमार, मिठाई बिल्कुल है, जल्दी जल्दी सिलेक्शन ले, मिठाई मेरी तरफ से होगी, ठीक है। चले जी, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, बनाने की कोशिश करें। दिए गए प्रश्न विकल्प में से उस अक्षर समूह का चयन कीजिए जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आता है। कहने का मतलब आपके सामने एक सीरीज दी है K R O P W T U B Y और इसके बाद क्वेश्चन मार्क है, ऑप्शन नंबर ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा या डी आएगा। चलिए जी बताएं जी इसका आंसर क्या आएगा।
चलें जी बताएं इसका आंसर क्या आएगा कमेंट सेक्शन में। देखो जब भी ये ये आपकी अल्फाबेटिकल सीरीज आए, करने का तरीका क्या होगा, जब आपके कई पार्ट में टूटी हुई हो तो पहले वाले वर्ड की कंपेयर पहले वाले वर्ड से करो। देखो इस वाले का पहला लो और इसका पहला लो, के से पी बना, के ग्यारह पे पी सोलह पे, कहने का मतलब कितने बड़े आगे की तरफ पांच बढ़े। ऐसी इसका पहला और दूसरी वाली जो पार्ट है इसका भी पहला लो, यहां भी आगे की तरफ कितने बढ़ रहे हैं पांच। तो नेक्स्ट जो पार्ट आएगा उसका जो आपका जो है पहला वर्ड आएगा उसकी भी कंपेयर ऐसे सेम सीक्वेंस से आएगा। और क्या चल रहा है आगे की तरफ पांच बढ़ा दो, यू इक्कीस पे होता है और इक्कीस और पांच कितना हुआ छब्बीस, छब्बीस पे आपका जेड आ गया। आंसर आ रहा है बच्चों का सी आंसर आ रहा है, बहुत सारे बच्चों का सी आंसर आ रहा है, करेक्ट आंसर है। अब दूसरे वाले वर्ड की कंपेयर दूसरे से करो, आर से डब्ल्यू बना, यहां भी आगे की तरफ पांच बढ़ा, डब्ल्यू से बी बना, डब्ल्यू से बी बना, यहां भी आगे की तरफ क्या पांच बढ़ा, तो यहां भी नेक्स्ट वाला जो अल्फाबेट आएगा दूसरा उसमें भी आगे की तरफ सेम सीक्वेंस पांच बढ़ेगा, बी दो पे और दो और पांच सात, सात पे आपका जी आता है। चलो जी ऐसी तीसरे की करो, आपका ओ से टी तक यहां भी पांच बना, तीसरे के तीसरे से पांच आगे की तरफ यहां भी बढ़ा, और वाई से आगे की तरफ सेम सीक्वेंस में पांच जाओगे, वाई के बाद एक जेड वाला हो गया, आगे कितने बचे चार, और चार नंबर पर आपका डी आता है। तो Z G D option number C आपका करेक्ट आंसर है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलिए जी इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने क्वेश्चन है नंबर सीरीज का। बनाओ जी इस वाले क्वेश्चन को बनाओ। नीचे दिए गए विकल्प में से उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आती है। क्या है आपके सामने एक नंबर सीरीज है छह चौबीस साठ एक सौ बीस दो सौ दस क्वेश्चन मार्क। बताओ जी क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा? ऑप्शन नंबर ए 336, बी 322, सी 343 या डी 432। इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिख के दे क्या होगा। चलें जी, चलें जी सीरीज क्या है आपके पास? सीरीज है छह, छह के बाद 24, 24 के बाद 60, 120, 120 के बाद 210 और 210 के बाद क्वेश्चन मार्क। बताओ जी इसका आंसर क्या आना चाहिए। ठीक है बताओ जी इसका आंसर क्या होगा। आंसर आ रहा है अभी तक ए ऑप्शन आ रहा है। चलो जी कुछ का सी भी आ रहा है, कुछ का ए भी आ रहा है। कहने का मतलब यह है, ये है कि याद रखना नंबर सीरीज का जो भी क्वेश्चन आए नंबर से रिलेटिव एग्जामिनर मैक्सिमम स्क्वायर या क्यूब पे खेलता है। तो देखो सबसे पहले ये देखो ये किसके स्क्वायर या क्यूब के आसपास नंबर है क्या, क्यूब के आसपास नंबर क्या है क्या। अगर मैं देखूं ये छह कौन से क्यूब के आसपास है, दो की क्यूब आठ होती है और आठ में से दो गए कितने बचे छह, बिल्कुल दो की क्यूब के पास है। तो ये छह कैसे बना भैया, ये दो की क्यूब में से जो आपका क्यूब नंबर करा वो ही माइनस कर लिया।
दो की क्यूब कितनी होती है? आठ, और आठ में से दो गया छह, ये छह ऐसे बना। ऐसी ट्वेंटी फोर देखो कैसे बना होगा, ट्वेंटी फोर देखो किसकी क्यूब के पास है, तीन की क्यूब के पास है। जिस नंबर की क्यूब करी वही माइनस कर लो, तीन की क्यूब सत्ताईस माइनस तीन, ये ट्वेंटी फोर भैया ऐसे बना। ऐसी सेम लॉजिक लगाओगे, सिक्सटी कैसे बना, सिक्सटी बना भैया चार की क्यूब चौसठ होती है और चौसठ में से चार कम करोगे भैया साठ बनेगा। ऐसी आप देखोगे एक सौ बीस कैसे बना, किसकी क्यूब के पास है, पांच की क्यूब के पास है, और जो नंबर की क्यूब करी वही माइनस कर लो। पांच की क्यूब क्या होती है एक सौ पच्चीस, और एक सौ पच्चीस में से पांच गया एक सौ बीस। सेम लॉजिक इसमें लगाया है, छह की क्यूब के पास है और छह माइनस करोगे तो दो सौ दस। तो सेम सीक्वेंस जिनका आंसर तीन सौ छत्तीस आ रहा करेक्ट है। सीक्वेंस क्या है, पहले दो लिया, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, चार के बाद पांच, पांच के बाद पांच के बाद छह लिया, तो अगला नंबर क्या आएगा सात आएगा, अगला नंबर क्या आएगा सात, और जो नंबर है उसकी क्यूब करके वही नंबर माइनस कर लो। सात की क्यूब करोगे तीन सौ तिरालीस आता है और माइनस सात करोगे तीन सौ तिरालीस में से सात गए, कितना बचा आपका, घटाओगे माइनस करोगे तीन सौ छत्तीस आएगा। और सात की क्यूब का मतलब कैसे करते हो, सात गुणा सात गुणा सात करके करते हो, ठीक है, इनके आपस में गुणा करके आएगा। तो ऑप्शन नंबर ए बहुत अच्छे वाला क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर होगा। चलें जी, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है वर्ड एनालॉगी से। वर्ड एनालॉगी का क्वेश्चन है, बनाने की कोशिश करें, उस विकल्प का चयन करें जो पांचवें शब्द से उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरा शब्द पहले से, चौथा तीसरे से। और साथ ही साथ आपको बताना है क्या शब्दों को अर्थपूर्ण अंग्रेजी शब्दों के रूप में माना जाना चाहिए और शब्दों में अक्षरों की संख्या व्यंजन या स्वर की संख्या के आधार पर एक दूसरे से संबंधित नहीं किया जाना चाहिए। सिंपल सी लॉजिक क्या है, जिस प्रकार पहले वाले वर्ड से आपका ये वाला वर्ड बना, जो भी आपने रिलेशन लगाया सेम इस वाले वर्ड से जो रिलेशन लग के अगले वाला वर्ड बना, आपको बताना है नेक्स्ट कंगारू से अगले वाला वर्ड क्या बनेगा। आंसर आ रहा है कुछ का ए, कुछ का बी भी आ रहा है, बी आंसर आ रहा है, कुछ का ए आ रहा है, कुछ का बी आ रहा है। अगर हम रिलेशन देखें, हाथी के पास क्या होता है, हाथी के पास सूंड होता है, मछली के पास गलफेड़े होते हैं, इसी की सहायता से ये सांस लेती है, ऑक्सीजन लेती है। और कंगारू के पास क्या होता है, करेक्ट आंसर जो आ रहा है बी आ रहा है, बैग होता है, मतलब थैली होती है। अब मुझे कमेंट सेक्शन में एक चीज लिख के और बता दें, कंगारू किस देश का राष्ट्रीय पशु है, नेशनल एनिमल किस देश का है भैया कंगारू, ये लिख के बता दो। मुझे उम्मीद है सबके सब करेक्ट बताएंगे। चलो जी, ये जीएस का क्वेश्चन आपके सामने था, चलो बताओ कौन से देश का है कंगारू, जो है कौन से देश का राष्ट्रीय पशु है, चलें जी बताएं।
चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन दिया है। क्या कह रहा है, एक निश्चित कूट भाषा में टैलेंट, टैलेंट का कोड क्या है, टैलेंट का कोड है V X N B P Q. ऐसी होर्डिंग का कोड क्या है, होर्डिंग का कोड है J L T A double K के रूप में कोडित किया जाता है। उसी भाषा में ए के आर पी क्यू बी को किस रूप में लिखा जाएगा, बताओ। ऑप्शन नंबर ए लिखा जाएगा, बी सी डी। हाँ जी बिल्कुल सही कहा, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया सही बता रहे, एस के रॉय ऑस्ट्रेलिया, अरविंद प्रजापति, ए प्राजिता, सबका ऑस्ट्रेलिया। हाँ जी ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल करेक्ट है। चलो जी बताओ, कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, ये वाले का बताओ, ए के आर पी क्यू बी का कोड क्या होगा। चले जी इसका आंसर मुझे दें आप। देखिए कोडिंग डिकोडिंग का कभी भी क्वेश्चन आ जाए, सबसे पहले करने का तरीका क्या होता है, जो आपको वर्ड दिया सबसे पहले वो लिख लो। टी ए एल वर्ड था talent, T A L E N T talent word है, उसके नीचे जो उसका कोड है वो लिख लो, उसके नीचे उसका कोड लिख लो। कोड था आपके पास वी, वी के बाद एक्स, एक्स के बाद एन, एन के बाद बी, बी के बाद पी, पी के बाद क्यू। अब इसकी कंपेयर करनी स्टार्ट करो। आंसर आ रहा है बच्चों का, चौथे का आंसर आ रहा है बी, चौथे का बी बता रहे हैं, कुछ डी बता रहे हैं। चलो जी करते हैं, पहले वाले वर्ड की कंपेयर पहले वाले से करो, अगर गैप कम है तो करते चले जाओ, कोई ना कोई सीक्वेंस जरूर बनेगा। टी बीस पे, वी बाईस पे, कितने बढ़े आगे की तरफ दो बढ़े। अगर मैं देखूं ए से एक्स तक, ए से एक्स तक मतलब सी, मतलब कि ए से पीछे की तरफ जा रहे हो तो यहां माइनस कितने हो, माइनस तीन पीछे की तरफ गए। एल से एन बना, एल बारह पे, एन चौदह पे, यहां दो बढ़े। चलो जी ई से बी बना, ई से बी बना, ई पांच पे, बी दो पे, यहां पे माइनस तीन हुआ। एन से पी बन रहा है, एन चौदह पे, पी सोलह पे, यहां पे प्लस दो हुआ। टी से क्यू बना, यहां पे देखो टी बीस पे, क्यू सत्रह पे, माइनस तीन पीछे की तरफ हुआ। आंसर आप सबके डिफरेंट आ रहा है, झांसी डी बता रहे हैं, गुल्लू सी बता रहे हैं। चलो जी बहुत अच्छे, कुछ डी बता रहे हैं। तो सेम सीक्वेंस भैया जो लॉजिक इसमें लगा है सेम लॉजिक इस वाले वर्ड से में लगेगा और ये कोड बनेगा। तो सेम लॉजिक आप इस वाले वर्ड में लगा दो। ये देखो सेम सीक्वेंस लगा दो, वर्ड था ए के, ए के आर आर पी क्यू बी, इसमें लगा दो सेम सीक्वेंस। जिनका आंसर सी आ रहा है करेक्ट है। क्या सीक्वेंस है, प्लस दो माइनस तीन, प्लस दो माइनस तीन, प्लस दो माइनस तीन। देखो भैया ए का नंबर एक, एक और दो तीन, तीन पे आता है सी। चलो जी के का नंबर ग्यारह, ग्यारह में से तीन गए आठ, आठ पे आता है एच। चलो जी आर का नंबर अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस, बीस पे याद है टी ट्वेंटी। चलो जी पी का नंबर सोलह, सोलह में से तीन गए तेरह, तेरह पे आता है एम। चलो जी क्यू का नंबर सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस पे आता है एस। चलो जी बी बी से पीछे की तरफ आप भैया क्या पीछे की तरफ जाओ, माइनस तीन करोगे तो क्या आएगा, वाई आएगा। तो C H T M S Y, C H T M S Y, option number C, option number C जिसका आ रहा है करेक्ट आंसर है। वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलो जी इसी के साथ नेक्स्ट नेक्स्ट कल चलते हैं, अपने आगे की तरफ चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ। क्वेश्चन नंबर पांच जो है सेट वाला क्वेश्चन है, एनालॉगी नंबरिंग में सेट वाला क्वेश्चन है, बनाने की कोशिश करें सबके सब। हाँ जी सी, सी है इसका पिछले वाले का करेक्ट आंसर। चलें जी क्या कहा है, उस समुच्चय का चयन कीजिए जिसमें संख्या उसी प्रकार संबंधित है जैसे निम्नलिखित समुच्चय की संख्या। कहने का मतलब सिंपल सा ये है, जो रिलेशन, जो रिलेशन इस वाले सेट में है सेम रिलेशन इस वाले सेट में भी है, ठीक है। और जो रिलेशन इन दोनों सेट में है आपको बताना है वो रिलेशन से ही भैया वो सेम रिलेशन इनमें से कौन से ऑप्शन में है। ऑप्शन नंबर ए में होगा, बी में होगा, KGF Sunil bye bye sir, कहां चल दी एक सुनील बाय बाय करके, अभी तो क्लास स्टार्ट हुई है, अभी आगे आगे देखो होता है क्या। चलो जी बताओ जी कौन सा रिलेशन है, कौन सा रिलेशन। सबसे पहले तो ये देखो इनमें रिलेशन क्या है और उसके बाद देखो सेम रिलेशन क्या होगा, बताओ जी इसका आंसर। देखो रिलेशन बताओ क्या होगा, देखो भाई आंसर आ रहा है डी, आंसर कुछ का बी कुछ का डी। अगर मैं देखूं यहां से एक रिलेशन मुझे नजर आ रहा है, थोड़ा सा अगर ध्यान से देखोगे, अगर मैं इस ये तीसरी और दूसरी वाली संख्या को आपस में माइनस कर लूं, चवालीस में से बाईस गए कितना बचा, चवालीस में से बाईस गया भैया बाईस बचा। और उसके बाद क्या कर दूं, जो अंतर करा उसका आधा कर दूं तो भैया क्या बना, ग्यारह बना, बिल्कुल पहले वाला नंबर बन रहा। क्या लॉजिक था, लॉजिक मैंने लगाया ये जो तीसरे वाले में से दूसरा माइनस करो, बयालीस में से बारह गया कितना बचा तीस, जो आए उसका आधा कर दो पहला नंबर मिल जाएगा। तीस का आधा करोगे पंद्रह, क्या पंद्रह मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है। कुछ बच्चों का बी आ रहा है ए। चलो जी रिलेशन क्या था, लॉजिक क्या लगाया था, मैंने लगाया जो तीसरे वाले में से पहला घटा लो, पंद्रह में से तीन गए बारह, और जो आए उसका आधा करोगे पहला नंबर मिलेगा। बारह का आधा तो छह आता है, तो भैया तीन तो छह होना चाहिए था, तीन नहीं होना चाहिए था। चलो जी इसके बाद अगर मैं देखूं यहां से, अगर आप देखोगे भैया यहां से, चलो जी आंसर डी बता रहे हैं बच्चों, चलो डी बता रहे हैं, डी चेक कर लेते हैं। लॉजिक क्या था, रिलेशन था तीसरे में से दूसरा वाला घटाओ, माइनस करो, चवालीस में से आठ गए कितना बचा छत्तीस, और जो नंबर आए उसका आधा कर दो, छत्तीस का आधा करोगे कितना अट्ठारह, क्या अट्ठारह मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है। सेम रिलेशन किसमें मिल रहा है, same relation option number D में मिल रहा है, same relation option number D में मिल रहा है। ओके सर नहीं जाऊंगा, वेरी गुड, बस इसी तरह तो लगे रहना, इसी तरह रेगुलरिटी के साथ आना है। और देखो इतने सारे बच्चे अभी भी लाइव और सेशन लाइक नहीं करा, ऐसे ना किया करो, सेशन तो लाइक कर दिया करो, ठीक है, सेशन लाइक कर दिया करो भाई सबके सब। चले नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है। निम्नलिखित शब्दों को आबादी के अनुसार एक तर्कपूर्ण तथा अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित कीजिए। देखो याद रखो आजकल रीजनिंग में लॉजिकल रीजनिंग आनी स्टार्ट हुई है। आप ये बताओ जिसने जीएस में ये टॉपिक पढ़ा होगा, कौन से वाला, आबादी वाला, ठीक है, आबादी वाला अगर क्वेश्चन पढ़ा होगा और उसे पता होगा जीएस में कि कौन से राज्य की आबादी मतलब कि जनसंख्या ज्यादा है, वो ही क्वेश्चन कर सकता है। तो याद रखो जीएस अच्छे से पढ़ लिया करो, क्योंकि जीएस का यूज जो है, जीएस का यूज आपका जो है रीजनिंग में भी है। चलो जी इस वाले का आंसर बताओ क्या होगा, कौन सा सीक्वेंस बनेगा। अगर हम जनसंख्या के अकॉर्डिंग मतलब कि आपकी जो है जनसंख्या के अकॉर्डिंग देखें तो सबसे ज्यादा जनसंख्या किसमें है आप मुझे बता दो। आंध्र प्रदेश में है, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो सबसे ज्यादा संख्या जनसंख्या तो भैया यूपी में है, सबसे ज्यादा जनसंख्या, सबसे बड़ी जनसंख्या उत्तर प्रदेश में है, आपकी यूपी पहले नंबर पे है। चलो जी दूसरे नंबर पर क्या होगा, दूसरे नंबर पर देखो कौन सा स्टेट आएगा, फिर आएगा मध्य प्रदेश। भैया यूपी के बाद जनसंख्या अगर इन चारों में देखी जाए मध्य प्रदेश की आती है भैया। तीसरा कौन सा आएगा, आंसर बच्चों का आ रहा है सर बी, कुछ का बी आ रहा है कुछ का डी आ रहा है। तीसरे पे आएगा आपका आंध्र प्रदेश, तीसरे पे कौन सा आएगा आपका आएगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की जनसंख्या मध्य प्रदेश से कम है। चलो जी चौथे पे आएगा आपका हिमाचल प्रदेश, चौथे पे आएगा हिमाचल प्रदेश, ठीक है हिमाचल प्रदेश। और सबसे कम जनसंख्या अगर इन चारों में पांचों में देखी जाए सबसे जनसंख्या जनसंख्या जो कम है वो अरुणाचल प्रदेश में है। किसमें, अरुणाचल प्रदेश में है। तो बताओ भैया क्या सीक्वेंस बना, सीक्वेंस भैया बी और सी बता रहे हैं बच्चों का आंसर बी सी, जिनका बी है करेक्ट है। तो देखो उत्तर प्रदेश का नंबर कौन सा था, उत्तर प्रदेश चौथे नंबर के था, इसका फोर नंबर था। अब नंबरिंग कर लो, मध्य प्रदेश का नंबर दो था, आंध्र प्रदेश का एक था, हिमाचल प्रदेश का आपका क्या है, हिमाचल प्रदेश का आपका पांच है और अरुणाचल प्रदेश का नंबर तीन था। तो सीक्वेंस क्या बना, चार दो एक पांच तीन, चार दो एक पांच तीन, option number B, option number B आपका करेक्ट आंसर होगा। तो याद रखो रीजनिंग आजकल जो है ना आपकी जीएस से रिलेटिव भी आपको देखने को मिल रही है। चलो जी इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण, ओड ओड एंड आउट वाले टॉपिक से क्वेश्चन है। उस संख्या का चयन करें जो भिन्न है। कहने का मतलब सिंपल सा है, ये जो चार ऑप्शन दिए हैं इनमें से तीन ऑप्शन में कोई ना कोई आपस में रिलेशन है, आपको वो ऑप्शन हटाना है, वो ऑप्शन बताना है जो जिसका बाकी तीन से कोई रिलेशन नहीं है। चलें जी बताएं इसका आंसर क्या होगा। ए एक सौ अट्ठानवे, बी एक सौ पैंसठ, सी एक सौ सतहत्तर, डी।
132 बताएं, 177 आ रहा है आंसर, आंसर 177 बच्चों का बता रहे हैं, 177, 177 आंसर बता रहे हैं। क्या बात है। अब ये भी लिखो लॉजिक क्या लगाया, लॉजिक भी बता दो, 177 कैसे है, लॉजिक भी बता दो मुझे लिख के कमेंट में। वेरी गुड। चलें जी, सबसे पहले याद रखना अगर ऐसे नंबर देखने को मिले तो सबसे पहले अप्रोच होती है, ये देख लिया करो कोई ये जो है इनमें से जो है कोई ऐसा नंबर तो नहीं है जो सेम पहाड़े में आ रहा हो, सेम नंबर से कट रहा हो। अगर हम देखें यहां से देखें 11 से, अगर मैं देखूं 11 से देखूं, अगर मैं 11 से कौन कौन डिविजिबल है, पूरा पूरा कट रहा है। 11 से काटूं, 11 कम 11 है, कितने बचे 8, 11 8 88, बिल्कुल पूरा पूरा कट रहा है 11 से। अगर मैं 11 से देखूं, 11 कम 11 है, कितने बचे 2 बचे, 22 हुआ तो 11 दूनी 22, ये भी पूरा पूरा कट रहा है। अगर मैं इसे देखूं 11 कम 11 5 बचे 55 हुआ, 11 पंजे 55, ये भी 11 से पूरा पूरा कट रहा है। जबकि ऑप्शन नंबर सी 177 को 11 से भाग करोगे पूरी तरह डिविजिबल नहीं होगा, 11 एकम 11 कितना बचा 6 7, यहां रिमाइंडर शेष बचेगा कुछ। यहां से देखो 11 छिंग छियासठ कितना बचा, एक रिमाइंडर बच गया, जबकि बाकी के तीन नंबर जो हैं पूरे पूरे डिविजिबल थे। सेम लॉजिक ये लगेगा, ठीक है। चलो जी बहुत अच्छी बात है। याद रखना रीजनिंग अगर आपको जो है ना आपको बेटर करनी है तो डेली क्लास में आओ, और याद रखो कोई भी बुक ले लो उससे जो है ना डेली ये एम बना लो कि कम से कम 40 से 50 क्वेश्चन मुझे ना क्लास के अलावा भी लगाने हैं। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते चले जाओगे ना तो नई नई चीजें आपके माइंड में क्रिएट होने लगेंगी, नए नए लॉजिक आपके माइंड में क्रिएट होने लगेंगे। रीजनिंग है प्रैक्टिस का खेल, रीजनिंग ओनली प्रैक्टिस का खेल है और कुछ नहीं है। चलें जी नेक्स्ट लड्डू क्वेश्चन आपके सामने है, दी गई आकृति का दर्पण प्रतिबिंब। आपके सामने एक डायग्राम है और यहां पे आपको मिरर लगाया हुआ है, आपको बताना है इसका इसका दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। मिरर इमेज लड्डू क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी बता दो आंसर आ रहा है बच्चों का, क्या आंसर आ रहा है? आठवें का बच्चों का आंसर है डी। याद रखना जब भी मिरर इमेज आए तो सबसे पहली चीज क्या याद रखनी है, लेफ्ट वाली चीज हमेशा कहां बदल जाएगी, लेफ्ट वाली चीज बदल जाती है राइट में, लेफ्ट बदल जाएगा राइट में और राइट बदलता है लेफ्ट में। दूसरी चीज मिरर इमेज में कभी भी ऊपर वाली पोजीशन, अपर पोजीशन जो होगी और साथ ही लोअर पोजीशन कभी चेंज नहीं होती। और तीसरी चीज दर्पण के पास जो चीज होती है सबसे पहले उसका डायग्राम बनता है। तो दर्पण के पास देखो क्या है, सबसे पहले ये दोनों चीजें दर्पण के पास, तो स्टार बनेगा यहां पे और गोला बनेगा। देखो ये जब इधर जाएगी ऐसे, ये वाली जगह ये यहां पे चला जाएगा, स्टार यहां पे आएगा। और देखो लेफ्ट राइट में ये उल्ट, ये ऐसे घूम जाएगा लेफ्ट वाली, ये जो है ऐसे घूम जाएगा, ठीक है, ये ऐसे घूमेगा, इस ऐसे इस तरीके से बनेगा। तो कौन से बन रहा है, देखो सेम डायग्राम किसमें बन रहा है, ऑप्शन नंबर डी में बन रहा है। डी आपका करेक्ट आंसर है। चलो जी बहुत अच्छे, अंजलि पटेल डी होगा सर, वेरी गुड अंजलि। चलें जी इसके बाद question number sir option D होगा। चलो जी बहुत अच्छा, सब सबका आंसर करेक्ट आ रहा है। चलें जी नेक्स्ट क्वेश्चन डायरेक्शन से क्या कहा इसने, यदि उत्तर को उत्तर पूर्व बन जाए, यदि उत्तर क्या बन जाए, उत्तर पूर्व बन जाए, पश्चिम उत्तर पश्चिम बन जाए, और साथ ही जो है आपका जो है दक्षिण पूर्व जो है दक्षिण पूर्व दक्षिण बन जाए, तो इसी प्रकार यह क्रम जारी रहे तो आपका दक्षिण क्या बन जाएगा। डायरेक्शन चेंज वाला क्वेश्चन है, बताओ जी दक्षिण क्या बनेगा। ऑप्शन नंबर ए वेस्ट बनेगा, बी नॉर्थ बनेगा, सी नॉर्थ ईस्ट बनेगा या डी साउथ वेस्ट बनेगा। चलें जी इस वाले का आंसर दे कि अगर ये चेंजिंग हो डायरेक्शन में, दिशाओं में, तो आपका जो साउथ है उसको आप क्या कहोगे। आंसर आ रहा है बच्चों का आंसर आ रहा है डी। तो याद रखना जब भी डायरेक्शन कुछ का सी भी आ रहा है, जब भी डायरेक्शन वाला जो आपका जो वो आए, डायरेक्शन वाला आपका क्वेश्चन आए, सबसे पहले डायरेक्शन वाले जो है आपका डायग्राम उसे बना लो, डायरेक्शन वाला डायग्राम बना लो भैया। ये होता है डायरेक्शन वाला डायग्राम, ये होता है ऐसे वाला, ऊप यहां पे होता है उत्तर मतलब नॉर्थ, नीचे साउथ, इधर ईस्ट, इधर वेस्ट, ठीक है। और यहां पे मिड में नॉर्थ और ईस्ट के मिड में है ये, ये किसके मिड में है, साउथ ईस्ट के मिड में है। ये किसके मिड में डायरेक्शन है, ये वेस्ट साउथ के मिड में। ये डायरेक्शन किसके मिड में है, नॉर्थ वेस्ट के मिड में। सबसे पहले ये बना लो और देखो चेंजिंग क्या हुआ, चेंज क्या हुआ, देखो उत्तर दिशा थी, मतलब कि ये जो उत्तर वाली दिशा है नॉर्थ वाली, इसको नॉर्थ ना कह के क्या कहा जा रहा है भैया, इसको नॉर्थ ना कह के इसे नॉर्थ ईस्ट कहा जा रहा है। कहने का मतलब चेंज क्या हुआ, देखो यहां से ए वाला एंगल जो होता है 45 डिग्री गया, 45 डिग्री गया, 45 डिग्री कैसे घुमा, क्लॉकवाइज घुमा, 45 डिग्री क्लॉकवाइज घुमा। चलो अगले में देखो पश्चिम को भैया, पश्चिम, पश्चिम को क्या कहा जा रहा है, पश्चिम को जो है आप क्या बोल रहे हो, पश्चिम को बोल रहे हो उत्तर पश्चिम। कहने का मतलब यहां से भी क्या गया, ऐसे गया, इस ऐसे गया 45 डिग्री। तो सिंपल सा लॉजिक है, 45 डिग्री क्लॉकवाइज घूम रहा है, जो भी डायरेक्शन दे उससे 45 डिग्री आप क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा में घूम जाओ। अगर मैं आपसे पूछा दक्षिण दिशा क्या बनेगी, दक्षिण दिशा आपको बतानी, जिनका आंसर डी आ रहा है करेक्ट हो। दक्षिण दिशा देखो सबसे पहले कहा है, दक्षिण दिशा आपकी ये रही, और लॉजिक क्या है, यहां से कोई भी डायरेक्शन हो उससे 45 डिग्री क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की दिशा में ऐसे घूमो, तो 45 डिग्री का एंगल कहां से बनता है, यहां से यहां तक बनेगा 45 डिग्री का एंगल। और देखो घूम भी कैसे रहो, घड़ी की दिशा में, तो भैया 45 डिग्री जब आप घड़ी की दिशा में जाओगे कौन सी डायरेक्शन आएगी, आपकी जो है आपकी आएगी पश्चिम, दक्षिण पश्चिम आएगी, ऑप्शन नंबर डी। देखो बिल्कुल आ रही है नहीं आ रही, यहां से देखो यहां तक 45 डिग्री। लॉजिक ये था, इस पे काम करोगे तो करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलें जी, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने है, बनाने की कोशिश करें। सीटिंग अरेंजमेंट ऐसा हो ही नहीं सकता रीजनिंग का आपका कोई एग्जाम हो और सीटिंग अरेंजमेंट से आपका क्वेश्चन ना आए। बताएं जी इसका आंसर बताएं क्या होगा। ठाकुर साहब, ठाकुर साहब क्या कमेंट कर रहे हैं आप? स्टडी से रिलेटिव भी कमेंट कर लें ठाकुर साहब। चलें जी बताएं ठाकुर साहब इसका आंसर बताएं क्या होगा। चलें जी, सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। क्या कहा? ड्रैक है, पवन है, गगन है, लक्ष्मण है, और ये चार व्यक्ति हैं और एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर मेज के केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं, लेकिन इसी क्रम में नहीं बैठे, क्रम इनका कोई चेंज हो सकता है, ठीक है। ड्रेक गगन के ठीक बगल में दाईं ओर है और लक्ष्मण जो है ड्रैक और पवन के ठीक बीच में है। इस व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही होगा? बताओ भैया, आपको डायग्राम बना के ये बताओ। ऑप्शन नंबर ए सही होगा, बी सही होगा, सी होगा या डी होगा। चलें जी आप बताएं क्या आंसर होगा। चले जी, इसका याद रखना, ये सीटिंग अरेंजमेंट वाला बिल्कुल इजी क्वेश्चन होता है। अगर आपको लेफ्ट हैंड वाला कंसेप्ट पता है ना तो आप क्वेश्चन को इजी से बना दोगे। सबसे पहले सर्किल पे क्वेश्चन है, सर्किल बना लो भैया, ये बना लिया सर्किल। इसमें कितने व्यक्ति हैं? चार व्यक्ति हैं, चार बैठा लो, एक यहां बैठाया, एक यहां बैठाया, एक यहां बैठाया, और सबका फेस सेंटर की तरफ है, मतलब कि अंदर की तरफ है। ये रहा सेंटर। अब बस ये वाला जो है लॉजिक याद रखना है आपको। देखो एक एक लाइन पढ़ो और क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करो। कुछ का आंसर ए आ रहा है, कुछ का डी आ रहा है, कुछ का बी आ रहा है। चलो जी लाइन पढ़ते हैं। पहली लाइन देखो, ये कहा इसने, गगन के ठीक बगल में दाईं ओर कौन बैठा है? ड्रैक बैठा है। ड्रैक कहां बैठा है? गगन के राइट में। अगर मैं गगन को यहां बैठा लूं, अगर मैं गगन को यहां बैठा लूं तो ड्रैक कहां बैठेगा? लेफ्ट हैंड वाला कंसेप्ट होता है, राइट का मतलब हथेली की साइड, लेफ्ट का मतलब नाखून की साइड। और राइट लेफ्ट हैंड कैसे यूज करना? लेफ्ट हैंड की मिडिल वाली फिंगर उधर होनी चाहिए जिधर वो देख रहे हैं, अंदर की तरफ। तो <coughs> सॉरी, तो आप यहां ऐसे हैंड रखोगे और इसने कहा गगन के दाएं में कौन है? ड्रैक। दाएं का मतलब राइट का मतलब हथेली की साइड, इधर कौन हो गया? इधर राइट इधर होगा, तो यहां पे आपका हो गया ड्रैक। जिनका आंसर बी आ रहा है, भैया कुछ बच्चों का बी भी आ रहा है, वेरी गुड, जबरदस्त, दिल बाग बाग कर दिया। जिनका बी आ रहा है वो करेक्ट हो सारे के सारे। चलो जी अगली लाइन पढ़ो और इसने कहा लक्ष्मण जो है ड्रैक और पवन के ठीक बीच में कौन है? ड्रैक और पवन के ठीक बीच में लक्ष्मण है। अब आपके पास दो जगह रहेगी, इसने कहा ड्रैक और पवन के बीच में, भैया ड्रैक ये दो जगह रहेगी तो यहां पे ड्रैक होगा और यहां पे आप पवन बैठाओगे तभी तो बीच में लक्ष्मण आएगा। आप पवन को कहां बैठाओगे? यहां बैठाओगे, और लक्ष्मण को कहां बैठाओगे? लक्ष्मण को आप यहां बैठाओगे। तो आपका डायग्राम कंप्लीट बन गया। देखो ड्रैक और पवन के बीच में लक्ष्मण बैठा है। अब आपसे पूछा क्या, ऑप्शन के अकॉर्डिंग चेक करना है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग पहला ऑप्शन अगर मैं चेक करूं, लक्ष्मण के ठीक बगल में बाईं ओर कौन बैठा है? पवन बैठा है। भैया लेफ्ट में, लक्ष्मण के लेफ्ट में क्या पवन बैठा है? लेफ्ट हैंड का कंसेप्ट मिडल वाली फिंगर उधर जिधर ये देख रहा है। देखो लक्ष्मण के कहा, लक्ष्मण पे अपना लेफ्ट हैंड रखो और लक्ष्मण के बाएं का मतलब नाखून की साइड, तो भैया ड्रैक बैठा है, नाक की पवन बैठा है, इसका मतलब ये तो गलत हो गया, ये ऑप्शन गलत। दूसरा चेक करते हैं, गगन के ठीक बगल में, गगन के ठीक बगल में बाईं ओर कौन है? पवन, मतलब कि गगन के लेफ्ट में कौन है? पवन। देखो गगन ये रहा, ये इस पे लेफ्ट हैंड रखो, मिडिल वाली फिंगर जो है उधर रखनी है जिधर वो देख रहा है। लेफ्ट का मतलब नाखून की साइड, क्या इधर, इधर क्या आपका गगन से इधर क्या मिल रहा है आपको? पवन मिल रहा है, बिल्कुल बैठा है। इसका मतलब option number B, option number B आपका करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा। चलो जी, बस राइट लेफ्ट के लिए आपको ये लेफ्ट हैंड वाला कंसेप्ट याद कर लो और इसी से सारे सीटिंग अरेंजमेंट और इसी से जहां भी लेफ्ट राइट का कंसेप्ट आएगा ना। सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, धन्यवाद, आप अच्छे हो, आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है, आप अच्छे हो। चलिए जी, साथ ही साथ आपको याद रखना है SSC MTS के लिए SSC MAKER की टीम ने आपके लिए श्योर सिलेक्शन बैच लॉन्च किया है और ये वाला बैच आपको मात्र क्या दो सौ निन्यानवे रुपए मिल रहा है। Complete video course, class note, expert facility, faculty और साथ ही साथ आपके डाउट सेशन है। करना क्या है, SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें और वहां से ये वाला बैच परचेस कर लेंगे। चलें जी, बादशाह दिल गार्डन गोर्डन हो गया सर, बिल्कुल मेरा कमेंट कॉपी कर रहे हो। चलो जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्लॉक से है। क्या क्वेश्चन है, किसी घड़ी में पांच बजकर दस मिनट हो रहे हैं तो बताओ घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य कितने डिग्री का कोण है। बताओ जी, घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य कितने डिग्री का कोण है। ऑप्शन नंबर ए 95 होगा, बी 110 होगा, 85 होगा या 100 होगा। चलें जी बताएं आपका आंसर क्या होगा। चलें जी, इसका आंसर बताएं, क्लॉक का क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। याद रखना जब भी कोई टाइम दे, क्लॉक वाले क्वेश्चन में जब भी कोई टाइम दे और आपसे एंगल निकालने को कहे तो आपको सिंपल एक फॉर्मूला याद करना। जब भी कोई टाइम दे और आपसे कहे एंगल क्या होगा तो आपको फॉर्मूला याद करना, theta is equal to sixty H Theta is equal to sixty H, ये वाला सिंबल इलेवन एम बाई टू, ये फॉर्मूला लगा दो, क्वेश्चन हो जाएगा। और ये जो सिंबल है इसका मतलब माइनस होता है, इसका मतलब माइनस ही होता है। बस क्या होता है, अगर इसका ये, ये वाला नंबर बड़ा है और ये वाला नंबर छोटा है तो इसमें से ये माइनस कर दो, और अगर ये वाला नंबर बड़ा आ जाए और ये वाला छोटा बने तब इसमें से ये माइनस कर दो। आंसर बच्चों का आ रहा है 95। एच का मतलब क्या होगा, एच का मतलब होता है घंटे, एच का मतलब होता है हावर मतलब घंटे, और एम का मतलब होता है मिनट। बस ये लॉजिक, ये, ये फॉर्मूला लगा दो और क्वेश्चन कर दो इस वाले को। देखो लगाओ formula theta is equal to sixty H, H का मतलब घंटे कितने थे, घंटे थे आपके 5, तो 60 गुना 5 ये वाला सिंबल, और साथ ही साथ 11 गुना मिनट कितनी है, मिनट है 10, जिनका आंसर 95 आ रहा करेक्ट है। चलो जी 60 पंजे कितने होते हैं 300, और देखो ये वाला सिंबल 11 की 10 में गुणा करोगे 110 बटे दो, देखो ये बड़ा है तो ये नंबर इससे बड़ा है तो इस 300 में से 110 माइनस कर दो, कितने बचेंगे 190 बचेंगे, और आधा करो 90 का, दो नम अट्ठारह, दस बने दो पंजे दस, 95 जिसका आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट है, 95 आपका करेक्ट है। चलें जी इसके साथ जो है नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ऑर्डर रैंकिंग से है, क्वेश्चन बनाने की कोशिश करें। एक पंक्ति में कमल बाएं छोर से 18वां है, एक पंक्ति है उसमें क्या कहा, कमल बाएं छोर से 18वां है, यदि रोहन बाएं से 7वां है, रोहन बाएं से 7वां है, तब उनके बीच में कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं? बताओ जी उनके बीच में कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं? ऑप्शन नंबर ए 9 होगा, बी 12 होगा, सी 11 होगा, या आपका डी 10 होगा। बताओ जी कितने व्यक्ति उनके बीच में बैठे हैं? ऑर्डर रैंकिंग का क्वेश्चन है। तो चलें अगर मैं बात करूं, यहां से एक लाइन खींच लो लेफ्ट और राइट के लिए, यहां से ये वाली मान ली पंक्ति है, ये पंक्ति का जो है जो रो है आपका लेफ्ट हैंड है और ये वाला छोर आपका राइट वाला। आंसर 11 आ रहा है, कुछ का 12 आ रहा है, सबका डिफरेंट, कुछ का 10 भी आया, सबका डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन आंसर आ रहा है। अब किसका 10, कुछ का 12, कुछ का 11। देखो क्वेश्चन को आराम से समझो। आज आप मिड में जब भी मिड में पूछे ना, ना कितने व्यक्ति बैठे, आज डाउट क्लियर हो जाएगा। देखो इसने कहा कमल जो है बाएं छोर से 18वां है, तो मान लो भैया कमल बाएं छोर से 18वां है, तो यहां मान लो यहां पे भैया, यहां पे बैठा कौन है, यहां पे बैठा भैया कमल, यहां पे बैठा है कमल, और कमल जो है क्या है, लेफ्ट से कौन सा नंबर है कमल का, 18वां है। चलो जी कमल यहां हो गया। इसके बाद क्या कहा, इसके बाद रोहन है, रोहन का नंबर लेफ्ट से 7 है। मान लिया यहां पे देखो, यहां पे क्या है, यहां पे मान लो यहां पे बैठा है कौन, यहां पे जो बैठा है, यहां पे बैठा है आपका क्या, यहां पे आपका बैठा है रोहन, यहां पे आपका रोहन बैठा है लेफ्ट से, इसका नंबर क्या है, रोहन का नंबर है लेफ्ट से 7। अब देखो मिड से निकालते क्या ना, आंसर जिनका 11 आ रहा है, ऑप्शन नंबर 12 का जिनका 11 आ रहा है वो गलत और रोंग हो।
करेक्ट आंसर इसका 10 होगा, करेक्ट आंसर इसका 10 होगा। अब देखो जब भी मिड पूछे, एक फॉर्मूला याद कर लो, जब भी मिड पर्सन पूछे तो मिड पर्सन का मतलब तो है आपका जो है डिस्टेंस माइनस वन। मिड बराबर होता है मिड में जितने व्यक्ति पूछे, मिड का मतलब होता है डिस्टेंस माइनस वन, डिस्टेंस का मतलब उन दो व्यक्ति के बीच की दूरी। अगर मैं यहां से आपसे पूछूं इन दो व्यक्तियों के बीच की दूरी मुझे बता दो, 17 और 18 में कितने बीच की दूरी, डी बराबर क्या होगा, इनका अंतर डिस्टेंस कितनी है, रोहन से कमल तक की डिस्टेंस कितनी है, तो आप कहोगे 18 माइनस सात, 18 में से 7 गए 11। कहने का मतलब आपका रोहन और कमल के बीच जो दूरी है कितने की दूरी है, 11 की दूरी है। डिस्टेंस कैसे निकालोगे, 18 में से 7 गए, कितना बचा, डिस्टेंस आ गई आपकी 11। अब आपको मिड निकालने, मिड पर्सन का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस माइनस वन, तो डिस्टेंस दूरी कितनी निकली 11, और 11 में से 1 माइनस कर दो कितना हुआ 10। तो भैया इनके बीच टोटल कितने आपके जो है, इनके बीच कुल कितने व्यक्ति हैं, 10 हैं, option number D. Doubt clear हुआ? ये formula very very most important है। मिड के person distance minus one, distance कैसे निकालते हो, एक ही साइड अगर व्यक्ति हो तो दोनों की जो स्थिति है उनको आपस में माइनस कर लो, वहां से आपकी दूरी निकल जाएगी, डिस्टेंस निकल जाएगी, और फिर मिड निकाल दोगे। आप मिड कैसे निकालोगे, जो डिस्टेंस आई उसमें से एक कम कर दो। करेक्ट आंसर इसका 10 होगा। चलें जी, इसके बाद लो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है नॉन वर्बल से। चलो जी लड्डू क्वेश्चन आपके सामने है, बनाने की कोशिश करें। क्या कहा है, दी गई आकृति के अनुक्रम को पूर्ण कीजिए। यहां पे जो डायग्राम है इसमें जो है ना कोई ना कोई लॉजिक चल रहा है, आपको वो ही लॉजिक लगा के आपको बताना है नेक्स्ट वाला डायग्राम क्या बनेगा। ऑप्शन नंबर ए बनेगा, बी बनेगा, सी बनेगा, डी। नॉन वर्बल का क्वेश्चन दो सेकंड में होना चाहिए, दो सेकंड में होना चाहिए। चले जी बताएं इसमें क्या होगा। देखो पहला कंसेप्ट क्या था, पहले ये वाला था, अगले वाले में क्या हुआ, अगले वाले में देखो ये डंडा आया, अगले वाले में एक और आया, बिल्कुल आगे जी। चलो जी अगले वाले में यहां से फिर ऐसा बना, ठीक है, तो नेक्स्ट वाले यहां तक मैं आ गया, तो देखो एक बार ऐसे बन रहा है, एक बार ऐसे, एक बार ऐसे, एक बार ऐसे, एक बार ऐसे, लास्ट वाले में ऐसे है, तो अगली बार कहां जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा। Option number B, option number B होगा। देखो कैसे बन रहा था, ऐसे था, ऐसे से ऐसे हुआ, ऐसे हुआ, और फिर भैया ये ऐसे हुआ, ठीक है, तो ये वाला कंसेप्ट चल रहा था। Option number B, option number B आपका करेक्ट आंसर है। चलो जी इसके बाद क्वेश्चन नंबर 14 पे चलते हैं। अर्थमेटिकल रीजनिंग से क्वेश्चन है, अर्थमेटिकल रीजनिंग वाला क्वेश्चन है, बनाने की कोशिश करें इस वाले क्वेश्चन को। चलें जी याद रखना, सिलेक्शन ले लो, 12000 प्लस वैकेंसी है, हर बार ऐसा चांस नहीं मिलता। बस याद रखना, जितने बच्चे आप होना सारे के सारे डेली आओ, रेगुलरिटी याद रखो, रेगुलरिटी अपने आप में बहुत बड़ी चीज है। किसी भी चीज पर अगर आप रेगुलरिटी रखते हो ना तो सफलता निश्चित मिलती है। बस ये होता है कुछ को जल्दी मिल जाती है, कुछ को लेट हो मिलती है, लेकिन मिलती जरूर है। तो रेगुलरिटी के साथ, रेगुलरिटी के साथ आपको हमारे साथ बने रहना है। चले जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्थमेटिकल रीजनिंग से। इसने क्या कहा, दो संख्याओं का योग और उनका अंतर का अनुपात कितना है, छह पांच है। दो संख्या है, उनका सम और उनका जो है डिफरेंस, उनका जो रेशो है वो छह पांच है। तो आपसे पूछा है इन संख्याओं का अनुपात क्या होगा। भैया इन संख्याओं का रेशो बता दो क्या होगा। आंसर आ रहा है ग्यारह एक, कुछ का बी भी आ रहा है। को इसका, इस वाले क्वेश्चन को करने से पहले एक लॉजिक समझ लो। कभी भी अगर दो नंबरों का, दो जो, दो जो संख्याएं हैं अगर उनका सम दिया हो, अगर दो संख्या जो है अगर उनका सम दिया हो, ठीक है, जैसे मान लो x प्लस वाई बराबर दे रखा तीस और x माइनस वाई बराबर दे रखा है आपका, आपका दे रखा दस। याद रखो मैं एक चीज समझाने वाला हूं आपको, क्या कभी भी दो संख्याओं का अगर योग दिया हो और दो, दो संख्याओं का क्या, दो संख्याओं का अंतर दिया हो, तो आपको अगर बड़े वाला नंबर चाहिए, मतलब कि अगर बड़े वाला नंबर चाहिए तो दोनों को जोड़ के आधा कर दो। अगर बड़ा नंबर चाहिए तो दोनों को जोड़ के आधा कर दो, तो x बराबर बड़े वाला नंबर 30 और 10 40, 40 का आधा करोगे 20। अगर छोटा नंबर चाहिए, अगर छोटा नंबर चाहिए, बड़े नंबर में जोड़ के आधा करो और छोटे नंबर में घटा के आधा, माइनस करके आधा कर दो, छोटा नंबर मिल जाएगा। 30 में से 10 गए 20 और 20 का आधा करोगे कितना 10, तो बड़ा नंबर x 20 हुआ और y कितना हुआ 10। सेम लॉजिक लगाओगे, जिनका आंसर 11 एक आ रहा है करेक्ट है। तो यहां सेम लॉजिक लगाओ, सेम वाला। इसने कहा दो संख्याओं का योग x प्लस वाई, भैया योग ये रहा x प्लस वाई योग और दो संख्याओं का अंतर x माइनस वाई, इनका रेशो कितना है 6 5 है, इनका रेशो 6 5 है। कहने का मतलब योग कितना है, हम मानेंगे x प्लस वाई का मान 6 है और x माइनस वाई का मान 5 है। तो आप मुझे बताओ नंबरों का, ये जो संख्या इनका योग, इनका रेशो आपको बताना है। अगर मैं कहूं बड़े वाला नंबर चाहिए तो कैसे निकालोगे, बड़े वाला नंबर बताओ कैसे निकालोगे। मैंने अभी बताया दोनों को जोड़ के, दोनों को जोड़ के आधा कर दो तो 6 प्लस 5 आधा कर दो जोड़ के, छह पांच ग्यारह बट्टे दो, आधा करा ये पहला नंबर मिला। अगर छोटा नंबर चाहिए तो घटा के आधा, छह में से पांच गए कितना बचा, छह माइनस पांच बटे दो, तो आधा करोगे एक बटे दो। इनका रेशो पूछा है तो x अनुपात y पूछा है तो x का मान ग्यारह बटे दो और अनुपात y का मान एक बटे दो।
नीचे से नीचे कट जाएगा, दो से दो गया, क्या रेशो बना ग्यारह एक का, रेशो बना ग्यारह एक का, ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा, बिल्कुल बेसिक से बता दिया। याद रखना, याद रखना ये लॉजिक आपको मैथ में बहुत ज्यादा काम आएगा, ठीक है। उम्मीद है समझ में आ गया हो। महोदय मैं नया छात्र हूं, श्याम, श्याम किशोर, आपका हार्दिक अभिनंदन है SSC MAKER के परिवार में। चलो जी, रेगुलरिटी के साथ आना है सबको, रेगुलरिटी के साथ बने रहना है। चलो जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है ये है, क्या कह रहा है, दी गई आकृति में वृत्तों की संख्या ज्ञात कीजिए। आपके सामने ये जो डायग्राम है ना, इसमें आपको बताना है कि इसमें टोटल सर्किल कितने हैं। बताओ जी इसमें टोटल सर्किल कितने हैं। चले जी, इसमें बताओ कितने सर्किल हैं। आंसर आ रहा है बच्चों का आंसर देखो, सर्किल वाला क्वेश्चन जब भी आए डायरेक्ट सर्किल गिन लो। देखो एक ये रहा वृत्त, ये दूसरा सर्कल, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, ये सातवां, ये आठवां, ये नौवां और ये दसवां। टोटल सर्किल कितने हो गए? टोटल सर्किल इसमें है दस। ऑप्शन नंबर आपका जो है बी करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चले जी, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह पे चलते हैं, बनाने की कोशिश करें। मैथमेटिकल ऑपरेशन से क्वेश्चन है, आजकल आपका एसएससी का फेवरेट टॉपिक है मैथमेटिकल ऑपरेशन। क्या क्वेश्चन है, इसने कहा निम्नलिखित समीकरण को सही बनाने के लिए आपके सामने ये जो इक्वेशन है इसको इसे सही बनाना है, उसके लिए किन दो चिन्हों को आपस में बदलने की आवश्यकता है। ऐसे कौन से दो चिन्ह हैं, ऐसे कौन से दो सिंबल हैं जिनको आपस में बदलने से ये वाली जो इक्वेशन है ये सेटिस्फाई हो जाए। कहने का मतलब ये इधर जब चौदह बन रहा है तो इधर भी, इधर इस लेफ्ट हैंड साइड भी क्या बनना चाहिए, चौदह बनना चाहिए। तो आप मुझे ये बताओ कि कौन से दो सिंबल ऐसे होंगे जिनको चेंज करने पर चौदह बनेगा। बताओ जी answer A B C D. ऐसा क्वेश्चन जब भी आता है क्वेश्चन को ऑप्शन से करते हैं और हमारे पास कोई कंडीशन नहीं है, ऐसे टाइप के क्वेश्चन को ऑप्शन से लगाओगे। चलो जी, करने का तरीका, जल्दी करने का तरीका मैं बता देता हूं। मैथमेटिकल ऑपरेशन से जब भी क्वेश्चन आए आपको सबसे पहले डिवाइड वाले सिंबल पे ध्यान देना है, और डिवाइड वाले सिंबल पे ध्यान क्या देना है, ध्यान ये देना है, आंसर आ रहा है बी, कुछ का बी आ रहा है, कुछ का सी आ रहा है। तो ध्यान ये देना है कि जो नंबर, जिस नंबर से आप डिवाइड करोगे वो पूरा पूरा कटना चाहिए। कहने का मतलब रिमाइंडर मतलब कि शेष कुछ नहीं बचना चाहिए। कुछ का बी आ रहा है, कुछ का सी आ रहा है, तो देखो यहां पे डिवाइड का सिंबल कहां है, ये रहा। अगर मैं दो से भाग करूं छह को, क्या पूरा पूरा कटेगा, दो तिया छह, हाँ जी पूरा पूरा कट रहा है। तो यहां पे डिवाइड वाले सिंबल का जो है, डिवाइड वाला सिंबल चेंज ना करें तो हमें कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो डिवाइड वाला सिंबल चेंज नहीं करेंगे तो क्या हमें कोई इफेक्ट पड़ेगा, नहीं पड़ेगा। डिवाइड वाला सिंबल देखो, अगर डिवाइड की जगह यहां देखो मल्टीप्लाई की जगह आप डिवाइड रखोगे, देखो तीन और छह बना, ये थ्री डिवाइड सिक्स बना, क्या छह के पाड़े से तीन कटेगा? नहीं कटेगा, तो ये हो ही नहीं सकता। तो दो ऑप्शन आपने हटा लिए, और में जो है डिवाइड वाला सिंबल है भी नहीं और डिवाइड वाले सिंबल चेंज भी नहीं करना क्योंकि पूरा पूरा कट रहा है। चलो जी अब सी और डी बचे तो इन्हें आप चेक करोगे, इनको तो आपको चेक करके देखना पड़ेगा आंसर क्या होगा। चलो जी सी चेक करते हैं। कहने का मतलब जहां भी वाई दिखे वाई की जगह मल्टीप्लाई का सिंबल, और जहां भी आपको जहां भी आपको माइनस दिखे वहां मल्टीप्लाई, और जहां भी मल्टीप्लाई दिखे वहां माइनस लगा दो। चलो जी करते हैं, दो है, दो लिखा, प्लस पांच लिखा, पांच के बाद माइनस, माइनस की जगह क्या लोगे, मल्टीप्लाई गुणा का सिंबल लिया, इसके बाद तीन, फिर है गुणा का सिंबल, गुणा के सिंबल की जगह क्या लोगे, माइनस का माइनस लिया, माइनस लिया, ये छह बना, ये डिवाइड, ये दो, इधर चौदह। तो बताओ भैया इसे सोल्व कर लो। बोडोमास का रूल लगाते हैं। बोडोमास के रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले भाग, फिर गुणा, फिर प्लस, फिर माइनस। ऊपर से नीचे की तरफ ये वाला रूल फॉलो करो। सबसे पहले डिवाइड करो, दो से भाग करा, दो तिया छह। अब भैया डिवाइड के बाद मल्टीप्लाई करो, दो प्लस मल्टीप्लाई करा, पांच तिया कितना बना पंद्रह, और माइनस क्या बचा, यहां बचा आपका तीन, is equal to चौदह, इधर भी चौदह बनना चाहिए। पंद्रह और दो कितना बना सत्रह, पंद्रह और दो कितना बन जाएगा, पंद्रह दो सत्रह हुआ, और सत्रह में से तीन गए, बिल्कुल चौदह बन रहा है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी है, ऑप्शन नंबर सी है करेक्ट आंसर। डिवाइड वाले सिंबल को पकड़ोगे और वहां से क्वेश्चन जो है इजी से बन जाएगा। आपको देखना यही होता है मैथमेटिकल ऑपरेशन में, अगर जल्दी करना है कि जो नंबर से डिवाइड कर रहे हो उससे पूरा पूरा कटना चाहिए। चलें जी सर एक बार क्लास की टाइमिंग बता दें। क्लास की टाइमिंग, ये वाली क्लास डेली आपको चार बजे होती है, डेली आपको चार बजे आना है। चलें जी इसके बाद जो है लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए, मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है, बताओ जी इसमें क्या आंसर होगा, इसका करेक्ट आंसर बताएं क्या है। आपके सामने ये फिगर है, इसमें आपको बताना है ये जो क्वेश्चन मार्क का सिंबल है इसमें आपको क्या आएगा, 78 आएगा, 168 आएगा, 89 आएगा या 144। बताओ जी लॉजिक लगाओ इस वाले में, मिसिंग नंबर वाला क्वेश्चन है, बताओ करने की कोशिश करें इसका आंसर क्या होगा। चलें जी ध्यान से देखें, मिसिंग नंबर का जब भी क्वेश्चन है, रवि शर्मा इग्नोर, इग्नोर नहीं करता रवि शर्मा, बहुत सारे कमेंट होते हैं, ठीक है, सब पे ध्यान नहीं जाता, जिस पे भी ध्यान चला जाता है मैं पढ़ जरूर लेता हूं, ठीक है। चलें जी इस वाले को बताओ रवि, आप ही बताओ इस वाले का आंसर क्या होगा, आप जल्दी, इग्नोर नहीं कर रहा, अब आप बताओ इसका आंसर क्या होगा। चलें जी याद रखें जब भी ये मिसिंग नंबर का क्वेश्चन आए सबसे पहले ये देखो कि कहां सबसे बड़ा नंबर बन रहा है। अगर मैं देखूं सबसे बड़े नंबर यहां पे बन रहे हैं, इधर की साइड बन रहे हैं, कहने का मतलब आपको क्वेश्चन ये ये कॉलम वाला पंक्ति वाले पंक्ति वाले नंबर से लगाना है। आप कॉलम वाले नंबर से लगाओ, क्या आंसर होगा। आंसर कुछ का आ रहा है 89, रवि शर्मा 168, रवि शर्मा 168 आया है, और बिल्कुल पीकू शर्मा, ठीक है, माया 168 आ रहा है, बहुत से बच्चों, अनुज गुप्ता 89। चलें जी देखते हैं क्या रवि आज ठीक है या गलत है, चलो देखते हैं।
क्या है लॉजिक देखो इसमें क्या है, अगर आप ध्यान से देखो इस वाले आपको पता चल गया ऐसे सोल्व करना है। अगर मैं इन दोनों नंबर से आपको ये नंबर बनाना कैसे बनाओगे, तो भैया इन दोनों नंबर से कैसे बनेगा, सबसे पहले एक काम करो, दोनों नंबर को आपस में जोड़ लो, दोनों नंबर को आपस में जोड़ लो, एक बार दोनों नंबर को आपस में जोड़ो और एक बार दोनों नंबर को आपस में माइनस कर लो, एक बार जोड़ो और एक बार माइनस कर लो और दोनों की आपस में गुणा कर लो। एक बार जोड़ लो शुरू के दोनों नंबर को और एक बार दोनों को आपस में माइनस कर लो। चौदह और सोलह कितना हुआ तीस, और सोलह में से चौदह गए कितने बचे दो, तो तीस दूनी कितना बना साठ। बिल्कुल भैया लॉजिक लग गया है रवि, आपका आंसर ठीक है, अब आप बिल्कुल करेक्ट हो। तो देखो इसमें भी लगाओ, ये वाला नंबर कैसे बनेगा, शुरू के दोनों नंबर, शुरू के दोनों नंबर को आपस में जोड़ लो, पंद्रह प्लस अट्ठारह, एक बार जोड़ लो एक बार माइनस कर लो, अट्ठारह में से पंद्रह का, और भैया क्या एक बार जोड़ोगे एक बार माइनस करोगे फिर उनकी आपस में गुणा कर दो। अट्ठारह पंद्रह कितना हुआ थर्टी थ्री, और अट्ठारह में से पंद्रह गया तीन, तैंतीस तीन कितना होता है निन्यानवे। बिल्कुल लॉजिक लग रहा है, बिल्कुल नाइनटी नाइन बन रहा है। तो भैया जिनका वन सिक्सटी एट आ रहा है करेक्ट है। तो ये कैसे बनेगा, लॉजिक क्या था, शुरू के जो दो नंबर हैं कॉलम में इन्हें आपस में जोड़ लो, ग्यारह प्लस सत्रह, एक बार जोड़ लो एक बार माइनस कर लो, सत्रह माइनस ग्यारह, और भैया एक बार जोड़ो एक बार माइनस करो फिर उनकी आपस में गुणा कर दो। सत्रह और ग्यारह कितना बना अट्ठाईस, और सत्रह में से ग्यारह गए कितने बचे छह, छह से गुणा करो छह अट्ठे अड़तालीस, आठ चार हासिल लगे, छह दूनी बारह, चार सोलह, वन सिक्सटी एट बिल्कुल बन रहा है, one sixty eight, option number B, option number B आपका करेक्ट आंसर है। रवि आपको तो इग्नोर भी नहीं कर सकते, अब बिल्कुल करेक्ट आंसर आपने दे दिया। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कैलेंडर का क्वेश्चन है। चलो जी ये वाला बताओ इसका आंसर क्या होगा। अर्जुन बिल्कुल करेक्ट आंसर है, पूजा, ज्योति, चलें जी बताएं इसका आंसर बताएं। कैलेंडर वाला क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, इसने कहा यदि 15 अगस्त 2003 को क्या था, शुक्रवार था, ठीक है, 15 अगस्त 2003 को शुक्रवार था, 15 अगस्त 2015 को कौन सा दिन होगा बताओ जी। कैलेंडर वाला क्वेश्चन है, अगर 15 अगस्त 2003 को शुक्रवार था तो 15 अगस्त 2015 को कौन सा दिन होगा? A Sunday, B Monday, C Wednesday या डी सैटरडे। चले जी इसका आंसर बताएं, इसका आंसर क्या होगा। कैलेंडर वाला क्वेश्चन है, याद रखना जब भी डेट और मंथ सेम हो तो उन्हें माइनस, उन्हें खत्म कर लिया करो। जब भी डेट और मंथ अगर सेम आ रहे हो, देखो डेट बिल्कुल सेम है पंद्रह पंद्रह, अगर डेट और मंथ अगर सेम सेम आपको मिल जाए उन्हें जो है खत्म कर लिया करो, उन्हें काट लिया करो, ठीक है। चले जी इसके बाद जो है जो आपके ईयर बच जाए, करने का तरीका, आंसर आ रहा है सैटरडे। करने का तरीका क्या है, जहां आपके ईयर बच जाए, डेट और मंथ कटने के बाद यहां पे आपके ईयर बचे, यहां पे आपके ईयर बचे हैं, इनका डिफरेंस निकाल लो, इनका डिफरेंस निकाल लो 2015, अंतर निकाल लो इनका 2003। यहां से और डे निकालोगे, अंतर निकाला कितना आया भैया, अंतर निकाला 12 आया। करने का तरीका, जिनका सैटरडे आ रहा है करेक्ट हो आप। चलो जी यहां से अंतर निकाल लिया, अंतर निकालने के बाद अब इनमें देखो आप लीप ईयर कितने बने। लीप ईयर जो 4 से पूरा पूरा कट जाए, लीप ईयर में जो है सिंपल ईयर से एक, एक दिन ज्यादा होता है। देखो 2003 से 15 तक कितने लीप ईयर बने, तो आप कहोगे सर 2003 के बाद एक लीप ईयर आएगा भैया 2004 में, 2004 के बाद एक लीप ईयर आएगा आपका 8 में, 8 के बाद एक लीप ईयर आएगा आपका 2012 में। कहने का मतलब 2003 से लेके 2003 से लेके 2015 के बीच आपको देखना है डिफरेंस के बाद लीप ईयर कितने बनेंगे इसके बीच में। तो 1 2 3 कितने लीप ईयर आए, 3 लीप ईयर आए। तो जितने लीप ईयर आए ना उसको ये जो अंतर निकाला इसमें जोड़ दो, तो 12 और 3 कितना बना 15। तो ये आपके 15 और डे आ गए। और डे में क्या करते हो, विषम दिन में जब भी 7 से ज्यादा विषम दिन आ जाएं उसे 7 से भाग कर दिया करो, उसे 7 से भाग करके आप जो है विषम दिन निकाल लो। तो 7 से भाग करोगे 7 दूनी 14, और विषम दिन का मतलब जो शेषफल आए उसे ही विषम दिन कहते हैं। तो और डे कितना आया, और डे इसमें आपका आ गया 1, और डे 1 आ गया। अब इसका और डे जब भी आपका आ जाए, करने का तरीका क्या होगा, अगर पहली वाली डेट देके अगली वाली डेट का पूछा है तो और डे उसमें जोड़ दो, अगर पहली वाली डेट आगे की डेट देके पीछे का पूछे तो और डे घटा दो। तो यहां पे देखो, यहां पे 2003 से 2015 का पूछा है, आगे की तरफ पूछा है, तो कौन सा दिन दिया था, शुक्रवार दिया था, और शुक्रवार में क्या आगे वाला पूछा है तो और डे उसमें जोड़ दो। शुक्रवार में क्या जोड़ दो, जो और डे एक आया वो जोड़ दो। शुक्रवार से अगला दिन क्या आता है, शनिवार आता है, आपका सैटरडे आता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, डी। मैंने आपको बिल्कुल बेसिक से समझा दिया, कभी मंथ और डेट सेम आए काट लो, ठीक है, काट लिया पहला स्टेप। दूसरा स्टेप उनके बीच डिफरेंस निकाल लो, डिफरेंस निकालने के बाद तीसरा स्टेप में क्या करोगे, लीप ईयर कितने पड़ेंगे उन्हें जोड़ लो, और जो डिफरेंस आया उसमें लीप ईयर जोड़ दो, और वहां से फिर और डे निकाल के आगे का काम कर दो। चलें जी, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 पे चलते हैं, बनाने की कोशिश करें 19 वाला। सर मेरा कमेंट नहीं देखते हो, विश्वा फिर से निकल गया, विश्वा नाम था आपका। चलो जी चलें जी, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वेन डायग्राम वाला है, भाइयों पिताओं और चित्रकारों के मध्य आपको बताना है, ब्रदर फादर्स और पेंटर के जो मिड में कौन सा आपका वेन डायग्राम बनेगा, ए बनेगा, बी बनेगा, सी बनेगा या डी बनेगा। बताओ जी कौन सा वेन डायग्राम आपका बनेगा।
चलें जी बताएं इसका आंसर क्या होगा। याद रखना सबसे पहले देखो इनके बीच रिलेशन देख लो क्या होगा। अगर मैं भाइयों और पिताओं के मध्य, मतलब कि भाइयों आंसर आ रहा है बी, आंसर बी आ रहा है, कुछ का आपका सी भी आ रहा है, चलो जी कुछ का डी भी आया, कुछ का बी और डी में कंफ्यूज होंगे बच्चे, मुझे पता है बी और डी में। अगर मैं आपसे पूछूं, ध्यान से बताओ भाइयों और पिताओं में क्या रिलेशन होगा, क्या आप ये बोल सकते हो सभी भाई पिता हैं? सभी भाई पिता हैं, ऐसा कोई होता है कि सभी भाई पिता बन जाए, कहने का मतलब फादर बन जाए, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि दुनिया में जितने भी भाई हैं वो सारे पिता हों, ऐसा नहीं हो सकता। आप कह सकते हो सभी भाई, सभी ब्रदर जो हैं, सभी भाई पिता नहीं है, लेकिन आप बोल सकते हो सब कुछ भाई फादर हैं, कुछ भाई पिता हैं, ठीक है, ये इसके बीच बनेगा। अगर मैं देखूं पिता और चित्रकार के मध्य देखूं तो आप मुझे बताओ आंसर बी जिसका है करेक्ट है। अगर मैं पूछूं पिता और चित्रकार के मध्य डायग्राम क्या बनाओगे तो आप कहोगे सर कुछ फादर, कुछ फादर जो है, आप कुछ वाला बताओगे, सभी चित्रकार, सभी फादर चित्रकार नहीं होते, आप कहोगे कुछ फादर जो है पेंटर है, ठीक है। तो भैया इसका इसके साथ रिलेशन निकाले, इसके इसका साथ। अगर मैं पूछूं, अगर मैं पेंटर और भैया पेंटर और ब्रदर के बीच डायग्राम पूछूं तो आप कहोगे सर जो है कुछ भाई पेंटर हैं, भैया सारे चित्रकार सारे पेंटर भाई तो नहीं होते, आप कहोगे कुछ। तो इन तीनों को जब आप मिक्स करोगे, तीनों को मिक्स करोगे तो कौन सा डायग्राम बनता है? डायग्राम बनता है ये वाला, ये वाला डायग्राम बनेगा, मतलब ब्रदर और यहां पे फादर, ये पेंटर। तो आप बोल सकते हो कुछ भाई पिता हैं और कुछ भाई पेंटर हैं, ऐसे बोल सकते हो कुछ पिता पेंटर हैं और कुछ पिता, कुछ भैया कुछ पिता पेंटर हैं और कुछ पिता भाई हैं। इन दोनों के मिक्स से ये बनेगा। जबकि इसके मिक्स के क्या, इससे इसके मिक्स से अगर मैं यहां पेंटर लूं और यहां फादर लूं और यहां ब्रदर लूं तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा कुछ भाई पेंटर हैं और भाई और भैया फादर में कोई रिलेशन नहीं होगा यहां, जबकि भाई और फादर में रिलेशन तो कुछ वाला है, तो ओनली आपका ये वाला डायग्राम सही होगा, ये सारा आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, option number B correct answer होगा। चलें जी इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 सर, चलें जी नेक्स्ट वाला बताएं, कथन निष्कर्ष वाला आंसर मुझे दें, कथन निष्कर्ष वाले का आंसर। सर आपने लाइव क्लास लेट स्टार्ट की, मैंने कोई लाइव क्लास लेट स्टार्ट नहीं की है, टाइम पे ही हुई है लाइव क्लास। चलें जी क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन है सभी टी क्यों है, कोई भी एम टी नहीं है। निष्कर्ष आपको बताना है, कोई भी टी एम नहीं है, कुछ क्यों एम नहीं है। बताओ जी इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा, बी सही होगा, सी सही होगा या डी होगा। कथन निष्कर्ष वाला क्वेश्चन है, बताओ जी।
चले जी, इसका आंसर बताएं क्या होगा। तो याद रखना सबसे पहले डायग्राम बनाओ। इसने क्या कहा, सभी टी क्यों है, सभी टी क्यों है, तो सभी टी, सबसे पहले टी का डायग्राम बनाओ और सभी के बाद जो है, सभी के बाद जो वर्ड आता है उसका डायग्राम जस्ट उसके ऊपर बनाते हो। तो ये सभी टी वाला हो गया और इसके बाद कौन सा वर्ड आया, क्यू, तो क्यू का डायग्राम इसके कहां बनाओगे, इसके जस्ट ऊपर बनाओगे, इसके जस्ट ऊपर बनाओगे। आंसर बच्चों का आ रहा है बी, आंसर बच्चों का आ रहा है बी, कुछ का बी आ रहा है, कुछ का डी भी आ रहा है, कुछ का बी भी आ रहा है, कुछ का डी भी आ रहा है। चलो जी अगले वाला में क्या कहा इसने, कहा कोई भी एम टी नहीं है, कोई भी एम टी नहीं है, तो एम आप बाहर बनाओगे और एम और टी वाले डायग्राम के बीच, एम और टी वाले डायग्राम के बीच कुछ भी रिलेशन नहीं है, तो ये डायग्राम आपका बनेगा, ये डायग्राम आपका बनेगा एम और टी वाला डायग्राम, मतलब कि बिल्कुल अलग है, बिल्कुल अलग होगा, एम टी से भी अलग है और एम भैया क्यू वाले से भी अलग होगा। चलो जी अब बात करते हैं, चलो बात करते हैं। देखो ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है और भैया ये नेगेटिव स्टेटमेंट है, क्योंकि इसमें नो वर्ड नहीं आया तो ये पॉजिटिव, इसमें नो वर्ड आ गया नेगेटिव। तो कहने का मतलब भैया निष्कर्ष नेगेटिव भी बन सकता है क्योंकि नेगेटिव स्टेटमेंट भी आपकी आ रही है। चलो जी अब चेक करो, इसने कहा कोई भी टी, जिनका आंसर डी आ रहा है करेक्ट हो, इसने कहा कोई भी टी एम नहीं है। देखो टी और एम वाले में क्या रिलेशन कुछ है, क्या ये दोनों डायग्राम कहीं कट कर रहे हैं या मिल रहे हैं? देखो टी वाला डायग्राम ये रहा, एम वाला ये रहा, दोनों अलग है, तो बिल्कुल भैया बिल्कुल करेक्ट हो, दोनों के दोनों अलग हैं, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ये वाला। चलो जी इसके बाद इसने कहा कुछ क्यू एम नहीं है, कुछ क्यू एम नहीं है। भैया क्यू वाला डायग्राम देखो ये रहा, क्यू वाला डायग्राम कहां है, क्यू वाला डायग्राम ये रहा, एम वाला ये रहा, इनका कहीं से कहीं तक कोई लिंक नहीं है, कहीं से कहीं तक कोई लिंक नहीं है, तो आप बिल्कुल बोल सकते हो कुछ क्यू एम नहीं हो, आप बिल्कुल बोल सकते हो। इसका मतलब दोनों निष्कर्ष, दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है सबको समझ में आ गए होंगे 20 के 20 क्वेश्चन। अभी भी इतने बच्चे लाइव हैं, सेशन को लाइक जरूर कर दे, सारे के सारे सेशन को लाइक और शेयर कर दें। साथ ही साथ आपका जो है SSC MTS 12000 प्लस वैकेंसी, याद रखना हर बार इतनी वैकेंसी नहीं आती, तो इसी 12000 को टारगेट करने के लिए श्योर सिलेक्शन बैच आपका आ चुका है। और ये वाला बैच, इस वाले बैच में आपको complete video course, class notes, expert faculty आपको पढ़ाएंगे, डाउट सेशन भी आपका होगा। और ये वाला बैच आपको मात्र कितने में, दो सौ निन्यानवे रुपए मिल रहा है। करना क्या है, आप जो है SSC maker app download करें और वहां से ये वाला बैच परचेस कर ले। आपका जो है अभय बैच, आपका CRPF HCM एएसआई की वैकेंसी भी आई हुई है, उसके लिए अभय बैच आपका लॉन्च किया जा चुका है। ये वाला बैच आपको मात्र दो सौ रुपए मिल रहा है। इसके बाद सीजीएल मेंस के लिए आरंभ बैच ऑफर ऑफर इसमें भी आपका चल रहा है 600, आपको मात्र 600 रुपए में आपका क्या मिल रहा है, आपका जो है सीजीएल का आरंभ बैच आपको मिल रहा है। आपका जो है SSC MTS के लिए श्योर सिलेक्शन बैच और यहां पे सीएचएसएल के लिए भी आपका श्योर सिलेक्शन बैच है और श्योर सिलेक्शन बैच भी आपको जो है मात्र किसने, चलिए जी, मात्र आपको 350 रुपए में मिल रहा है। आपकी यूपी पुलिस की बहुत सारी बहुत सा, बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है और उसी को मद्देनजर रखते हुए आपका यूपी पुलिस का बैच भी लॉन्च किया जा चुका है और ये यूपी पुलिस के वाले जो बैच है इसमें भी आपका ऑफर चल रहा है और ये वाला बैच आपको मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है। करना क्या है आपको जो है ना, आपको जो है SSC MAKER App download करनी है और वहां से ये वाले बैच परचेस परचेस करने हैं। सर क्वेश्चन नंबर 16 एक बार और बता दो। चलो जी 16 वाला डिस्कस कर लेते हैं, क्या दिक्कत हुई 16 वाले को दोबारा कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं 16 वाला। चलें जी 16 वाले में क्या प्रॉब्लम हुई, 16 वाले में मैंने ये बताया मैथमेटिकल मैथमेटिकल ऑपरेशन से जब भी क्वेश्चन आए आपको किस सिंबल पे ध्यान देना, डिवाइड वाले पे। अगर डिवाइड वाला सिंबल कहीं आ रहा है, जैसे यहां नंबर अगर मैं 10 रख दूं और यहां 2 रख दूं तो डिवाइड के सिंबल का मतलब होगा ये 2 के पाड़े में पूरा पूरा आना चाहिए, मतलब कि पूरा पूरा कटना चाहिए, ये कंपलसरी होता है, ये पहचान होती है, मतलब कि इससे आप क्वेश्चन जल्दी लगा लोगे। अगर मैं देखूं यहां पे डिवाइड का सिंबल है, दो से भाग करा पूरा पूरा कट रहा है, इसका मतलब ये सिंबल चेंज ना हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो यहां पे सिंबल चेंज हो रहा है तो चेंज करने की जरूरत नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन खत्म, ये वाला ऑप्शन खत्म, इसमें भी जरूरत नहीं है, क्योंकि आप चेंज करोगे गुणा की जगह क्या रखोगे, गुणा की जगह जब भाग करोगे तो छह के पाड़े में तो तीन आता ही नहीं, पूरा पूरा नहीं कट रहा। इसके बाद ऑप्शन नंबर सी और डी बचा, तो ये आपको चेक करना पड़ेगा। बस ये चेक किया, यहां पे माइनस की जगह गुणा, गुणा की जगह माइनस रखा, ये इक्वेशन बनी और सबसे पहले भाग करते हैं तो दो तिया कितना बना छह, भैया ये तीन बना, भाग के बाद गुणा करते हैं पांच तिया पंद्रह बना, तो दो प्लस क्या बना, दो प्लस पंद्रह और माइनस तीन ये रहा, पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह में से तीन गए चौदह, इधर भी चौदह इधर भी चौदह। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये दोनों साइड बराबर आ जाएंगे, इसका मतलब आपका आंसर जो है करेक्ट है। साथ ही साथ आपके जो अजय सर की जो डेली लाइव क्लास होती है बसंत पंचमी की सबको, हाँ जी रवि शर्मा बहुत अच्छा याद दिलाया, बसंत पंचमी भी है आज, और बसंत पंचमी पंचमी की क्या है आप बसंत पंचमी भी है, तो मेरे और मेरे पूरे परिवार SSC MAKER की तरफ से आपको बसंत पंचमी की भी हार्दिक शुभकामनाएं। चलें जी, आपके जो अजय सर की डेली लाइव क्लास होती है, अजय सर की लाइव क्लास होती है रात को आठ बजे, अजय सर अल्टरनेटिव पढ़ाते हैं। अजय सर आपके जो है मैथ, एक दिन मैथ और एक दिन रीजनिंग पढ़ाते हैं, बिल्कुल बेसिक से और ट्रिक के माध्यम से पढ़ाते हैं। तो करना क्या है, आप जो है डेली अजय सर के साथ जुड़े, रात को कितने बजे, आठ बजे। चलें जी, ये कुछ लिंक्स है, ये वाला लिंक हमारा जो है इंस्टाग्राम का लिंक है, ये वाला फेसबुक और ये वाला लिंक हमारा ट्विटर का लिंक है। आप इन लिंक पे क्लिक करके हमारे साथ फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम के माध्यम से जुड़ सकते हैं। ये वाला जो लिंक है ये टेलीग्राम का लिंक है। बहुत से बच्चों की समस्या होती है, सर हमें क्लास का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा, ठीक है, तो हमें क्लास का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा, तो आप एक काम करें, ये वाला लिंक जो है टेलीग्राम का है, तो आप इस लिंक पे क्लिक करके हमारे साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। वहां से आपको सारे क्लास का नोटिफिकेशन और साथ ही साथ जितने भी एग्जाम आते हैं उन सारे एग्जाम में आगामी एग्जाम की जानकारी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर सेम टाइम मिलते हैं चार बजे। जय हिंद, जय भारत।